हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। तो ये हमारा रोजगार और निर्माण का वीडियो है। थोड़ा समय पहले आपको ये पहला वीडियो है तो इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में बता दूँ, रोजगार और निर्माण आता कैसे। देखिए, रोजगार और निर्माण इस तरीके से आता है, जैसे इसमें ईयर लिखा होता है कि ईयर 38 और फिर अंक लिखा होता है कि ये तीसवां अंक है। तो आपको जो टॉपिक, जो टाइटल्स मिलेंगे ना, वो इस तरीके से 38 ईयर का तीसवां अंक, इस तरीके से टाइटल मिल जाएगा। अच्छा, ये जो थर्टीएथ अंक है ये 26/7/21 से 1/8/21 तक, इसके बीच की डेट्स हैं। तो आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। जैसे जैसे रोजगार और निर्माण, तो अभी तो ये मैंने लेटेस्ट वाला उठाया है, पर धीरे धीरे पिछले छः महीने के मैं कवर करूँगा। <coughs> तो छः महीने के इस तरीके से आप मान लीजिए नियर अबाउट आठ से दस वीडियो अपने पुराने बनेंगे और जो नए आते जाएंगे, तो इससे हमें बहुत अच्छा कंटेंट मिल जाएगा। तो कभी भी अगर आप देखते हैं तो रोजगार और निर्माण ये एमपी का, एमपी गवर्नमेंट का, जैसे ये इनका ऑफिशियल है तो भोपाल से निकलता है, तो इससे बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमें मिल जाते हैं। ओके, तो इसमें मैंने क्या किया है कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके कटिंग्स को मैंने यहाँ पर स्नैप आउट किया है। रोजगार और निर्माण में जो हमारे लिए काम की चीज़ें हैं हम सिर्फ वो देखेंगे और हम आगे बढ़ते चलेंगे। साथ ही साथ उन्हें हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं, हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए, रोजगार और निर्माण अड़तीसवां वर्ष और तीसवां अंक है। सबसे पहले जो आपकी न्यूज़ है वो है जनजातीय भाई और बहनों को राशन, आवास, शिक्षा दिलवाना, ये न्यूज़ है। तो जैसे फ्रंट पेज से जैसे जैसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है सिर्फ वही मैंने लिए हैं, तो आप में से अगर किसी के पास हो तो वो इन्हें पूरा भी पढ़ सकता है, बाकी जो काम की चीज़ें हैं वो तो मैंने रख ही दिया है, और जो नहीं लेते हैं वो परेशान नहीं होंगे, ठीक है। जनजातीय भाई बहनों को राशन देने की बात कही गई है। अब मध्य प्रदेश में सहरिया, भारिया और बैगा, ये तीन जनजातियां हैं, ठीक है, जो कि आर्थिक दृष्टि से विशेष पिछड़ी हुई जनजातियों में आती है। मैं फिर से बता दूं, सहरिया, भारिया और बैगा ये विशेष पिछड़ी हुई जनजातियों में से आती हैं। इनके लिए स्टार्ट किया गया है जो योजना, ये योजना है 2017 की। योजना का क्या नाम है? आहार अनुदान योजना। इसमें आहार नहीं दिया जाएगा, इसमें एक एक हजार रुपए उन महिलाओं को दिए जाएंगे, मतलब सहरिया, भारिया और बैगा जनजाति की बहनों को हर माह पोषण आहार लेने के लिए ये एक एक हजार रुपए की राशि दी जाएगी। बात क्लियर है? मैं फिर से बता दूं, योजना का नाम है आहार अनुदान योजना। इसमें सहरिया, भारिया और बैगा की जो महिलाएं हैं उन्हें पोषण आहार लेने के लिए एक एक हजार रुपए की एक एक हज़ार रुपये का अनुदान दिया जाता है। 2017 से ये योजना शुरू हुई थी, आहार अनुदान योजना इसका नाम है। तो आप इसे mains में भी अलग अलग पेपर्स में यूज़ कर सकते हैं, इस पर प्री में भी ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन आ सकता है। जब विशेष पिछड़ी जनजातियों की बात होती है तो इसमें गवर्नमेंट अभी जो करने वाली है मैं वो बता दूं। मंडला, डिंडोरी, शहडोल, शिवपुरी, छिंदवाड़ा, यहाँ पर पांच कंप्यूटर कौशल विकास केंद्र स्थापित किए जाएंगे। तो जब आप mains में आंसर लिखेंगे और एस सी एस टी के लिए एमपी गवर्नमेंट क्या कर रही है, उसमें आप लास्ट में ये लिखेंगे कि कंप्यूटर कौशल विकास केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं ऐसी जगह में जहां पर जनजाति आर्थिक आर्थिक रूप से काफ़ी पिछड़ी हैं। उसमें आप लिख सकते हैं मंडला, डिंडोरी, शहडोल, शिवपुरी और छिंदवाड़ा। इसके अलावा जो मुक्की जिला है, मुक्की जिला अगर आपको याद नहीं रहे चलेगा, लेकिन बालाघाट में बैगा सांस्कृतिक केंद्र, बालाघाट में बैगा सांस्कृतिक केंद्र, छिंदवाड़ा में भारिया सांस्कृतिक केंद्र और श्योपुर में सहरिया सांस्कृतिक केंद्र, ये बनाए जाएंगे। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सहरिया सांस्कृतिक केंद्र कहाँ है या फिर बैगा सांस्कृतिक केंद्र कहाँ है या छिंदवाड़ा में सॉरी भारिया सांस्कृतिक केंद्र कहाँ है, तो आपको ये जगह पता होनी चाहिए। जैसे इस बार संग्रहालय के बारे में पूछ लिया था, सभी आ, साथ ही सभी जनजातीय वर्ग के विद्यार्थियों के लिए आवास योजना, ये बाकी जनजातियों के लिए, तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी आवास, पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति, आवास सहायता योजना, ये योजनाएं आप दिमाग में रख सकते हैं, mains के लिए काम आ जाएंगी। जो प्री के लिए काम की बात है वो हमने समझ ली। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, आहार अनुदान योजना आपको पता होना चाहिए, सहरिया, बैगा और भारिया, इसमें ना तो गोंड है ना भील है। सहरिया, भारिया और बैगा, ये तीन जनजातियां हैं जिनके लिए एक एक हजार रुपए का अनुदान दिया जाएगा, जिससे औरतें हर माह पोषण आहार खरीद सकें। सांस्कृतिक केंद्र कहाँ खोले जा रहे हैं? बैगा के लिए बालाघाट, बी से बैगा, बी से बालाघाट, छिंदवाड़ा के लिए भारिया और श्योपुर के लिए सहरिया। अब आ जाते हैं जनता तक जल पहुंचाने की योजना जल जीवन मिशन है। जल जीवन मिशन का उल्लेख आप MPPSC के mains के किसी पोर्शन में कर सकते हैं। अगर कहीं पर अगर कहीं पर सोशल डेवलपमेंट की बात आती है, जैसा कि आपको पता है पेपर टू में आपका सोशल सोशियोलॉजी और इकोनॉमी दोनों है, वहां पर आप इसका यूज कर सकते हैं कि जल जीवन मिशन जो है, जल जीवन मिशन के थ्रू कैसे घर तक हम घर तक गवर्नमेंट का ये एम्बिशन है कि घर तक पानी पहुंचाया जा सके, तो जल जीवन मिशन याद रखिएगा। ओके, इसके बाद एक न्यूज़ है, अगस्त माह के पहले सप्ताह से थैलों में मिलेगा उचित मूल्य का राशन। किसे मिलेगा? क्या सबको मिलेगा? नहीं। देखिए, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में जितने भी लोग पात्र हैं उन्हें पाँच किलो राशन दिया जाएगा। साथ ही साथ मध्य प्रदेश की सरकार ने मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना चलाई है, इसमें भी पाँच किलो राशन दिया जाएगा। तो एक व्यक्ति को दस किलो राशन दिया जाएगा। अब देखो, प्रधानमंत्री गरीब, गरीब कल्याण अन्न योजना जो है उसमें प्रति व्यक्ति पाँच पाँच किलो, हर एक व्यक्ति को पाँच किलो, और ये मुफ्त है। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में मुफ्त राशन है, लेकिन मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना में ये जो राशन है ये एक रुपए की दर पर दिया जाएगा। तो मिलेगा दस किलो, ठीक है, लेकिन जो मुख्यमंत्री अन्न योजना है उसमें एक रुपए चार्ज किए जाएंगे। प्रधानमंत्री अन्न योजना में, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में एक भी पैसे नहीं लिए जाएंगे, ठीक है। तो ये अगस्त से शुरू हो जाएगी। आपके लिए जो काम की बात थी वो हमने देख ली है। राशन वितरण में प्रदेश में एक करोड़ पंद्रह लाख, तो कभी अगर ऐसा स्टेटमेंट घुमाकर आ जाता है या आपको अगर mains में लिखना है तो आप ये लिख सकते हैं कि किस तरीके से राशन वितरण में मध्य प्रदेश में एक करोड़ से ज़्यादा की पॉपुलेशन को हम कवर कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं सोशल जस्टिस के लिए किया जाने वाला काम है, ठीक है। हम लोगों तक, हम लोगों तक अगर इस तरीके से खाना पहुंचा रहे हैं तो ये सोशल जस्टिस का एक अच्छा उदाहरण है। तो रात, राशन वितरण में एक करोड़ से ज़्यादा की पॉपुलेशन को हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। चलो इस पेज की न्यूज़ खत्म, अगले पर चलते हैं। जब आप आगे चलते हैं तो इसमें हफ्ते की बहुत सारी न्यूज़ होती है, मैंने फालतू की न्यूज़ यहाँ पर हटा दी है, सिर्फ जो अपने काम की न्यूज़ है वो देख लेते हैं। किसानों की मदद के लिए लॉन्च किया गया है सारथी ऐप। सारथी ऐप की अच्छी बात यह है कि किसानों के लिए लॉन्च किया गया है और ये ऐसा डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू किसान जो हैं वो सीधे वैज्ञानिकों से सलाह ले सकते हैं। अब वैज्ञानिकों से सीधे सलाह ली जा रही है तो ये डिजिटलाइजेशन और एडवांस टेक्नोलॉजी में आप इसे इंक्लूड कर सकते हैं। तो जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पेपर है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का कौन सा पेपर है, पेपर थ्री। पेपर थ्री में आप इसका एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी को हम फार्मिंग में इस्तेमाल कर रहे हैं। सारथी ऐप याद रखिएगा किस लिए है, किसानों के लिए। इसके बाद आरबीआई की एक न्यूज़ है। आपको पता है डिजिटल पेमेंट अभी चलने लगा है, डिजिटल के बहुत सारी करेंसीज आ गई हैं। डिजिटल करेंसी में आपने सुना होगा क्रिप्टो करेंसी वगैरह है या एथरम वगैरह है। तो आरबीआई ने डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने का सोचा है कि किस तरीके से पायलट प्रोजेक्ट के थ्रू फिर हम आगे लॉन्च करेंगे। तो इसे डिजिटल रुपया भी कहा जाता है, पर भारतीय रिजर्व बैंक ने <coughs> इसे जो नाम दिया है, आरबीआई ने central bank digital currency CBDC, central bank digital currency नाम दिया है इसे। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर ने बताया है कि जो डिजिटल करेंसी होती है, भाई बट एंड ऑब्वियस है, अभी जो करेंसी है इंडिया के अंदर उसे मैनेज और कंट्रोल कौन करता है, गवर्नमेंट, और उसी के बेस पर वो मौद्रिक नीति, मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी वगैरह ड्राइव होती हैं। डिजिटल करेंसी अनकंट्रोल्ड ना हो जाए, इस वजह से प्रॉपर नॉर्म्स की ज़रूरत है। खैर ये न्यूज़ में था तो आप ये देख सकते हैं कि आरबीआई भी इस तरफ पहल कर रहा है, इकोनॉमी में आप कहीं पर इसे डाल सकते हैं। <clears throat> इतिहास पर आ जाते हैं। ऐतिहासिक स्वरूप निखारते हुए होगा ग्वालियर और ओरछा का विकास।
सबसे पहला पॉइंट, मध्य प्रदेश एकमात्र ऐसा राज्य है जहां के दो शहर हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना का पार्ट बने हैं। हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना 2011 में स्टार्ट की गई थी और यूनेस्को, ठीक है, तो यूनेस्को जो भी कल्चर के काम होते हैं, एडुकेशन के काम होते हैं, वो यूएन की एक बॉडी है यूनेस्को, वो करता है। अभी 2011 में यूनेस्को ने हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना शुरू की थी। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा इसे, हिस्टोरिक अर्बन, यहाँ पर ग्रामीण परिवेश की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम ऐसे शहरों की बात कर रहे हैं जिसे हम हिस्टोरिकली डेवलप कर सकते हैं। तो हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना 2011 में शुरू हुई थी। यूनेस्को के द्वारा ग्वालियर और ओरछा नगरों को हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप की श्रेणी में लिया गया है। ये जो चयनित नगर होते हैं, जितने भी नगर ऐसे हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना में लिए जाते हैं, इसका जो डेवलपमेंट है, इसका जो पूरा रोड मैप है, कैसा डेवलपमेंट मैप जो बनेगा, ये सब, ये सारा काम यूनेस्को करता है। यूनेस्को आपको ड्राफ्ट बना कर देता है कि इस इस तरीके से आप डेवलप करें और फिर वहां पर डेवलपमेंट होता है। ओरछा और ग्वालियर के आते साथ ही इंडिया के चार शहर, इंडिया के चार शहर पूरे साउथ ईस्ट एशिया में अगर आप देखेंगे, पूरे दक्षिण एशिया में अगर आप देखेंगे तो दक्षिण एशिया में, साउथ एशिया है ये, नॉट साउथ ईस्ट एशिया, तो साउथ एशिया में टोटल ऐसे छह नगर हैं जिसमें से चार जो हैं वो इंडिया के हैं। तो दो तो मध्य प्रदेश के हो गए, ओरछा और ग्वालियर, बाकी जो दो हैं वो है राजस्थान का अजमेर और उत्तर प्रदेश का वाराणसी। तो ये इंडिया के जो, इंडिया के हिस्टोरिकल अर्बन डेवलपमेंट में उत्तर प्रदेश का वाराणसी, राजस्थान का अजमेर और एमपी के दो शामिल हो गए हैं, ग्वालियर और ओरछा। इन दोनों का भी डेवलपमेंट किया जाएगा। योजना का नाम इंपॉर्टेंट है, हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना, ठीक है। तो इन्हें ऐतिहासिक रूप से निखारा जाएगा। और इस तरीके से अब दक्षिण एशिया में इसके पहले छह थे, अब इन दोनों को मिलाकर सातवें और आठवें रूप में ग्वालियर और ओरछा को रखा गया है। तो ये क्रोनोलॉजी क्लियर है ना। इसके पहले छह थे जिसमें से दो इंडिया के थे, कौन कौन से, वाराणसी और अजमेर। अब दो और सेवेंथ और एट्थ नंबर पर ग्वालियर और ओरछा आ गए, तो इंडिया में हो गए हैं चार, दक्षिण एशिया में हो गए हैं आठ। अगले पॉइंट पर चलते हैं। सिंधिया जी के अंडर में उड्डयन मंत्रालय आ गया है, ठीक है। विमान की सेवाओं को किस तरीके से बढ़ाया जाएगा, इस पर गवर्नमेंट का फोकस है। अब हमारे लिए काम की चीज़ क्या है, देखिए अगर हम इंटरनेशनल कनेक्टिविटी लेकर आते हैं, इंदौर और भोपाल के लिए तो इंटरनेशनल कनेक्टिविटी है और इसे स्ट्रॉन्ग करने की तुरंत आवश्यकता है। इससे फायदा कहाँ पर होगा, देखो गवर्नमेंट का फोकस ये है कि किस तरीके से हम जो नेशनल पार्क हैं या टाइगर रिजर्व हैं या पचमढ़ी है या जितने भी ऐसे घूमने वाले प्लेसेस हैं वहाँ पर हम किस तरीके से एयर कनेक्टिविटी को इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ जो हमारे यहाँ रिलीजियस प्लेसेस हैं जैसे चित्रकूट है, मैहर है, ओमकारेश्वर है, उज्जैन है, ठीक है, खजुराहो है, यहाँ तक हम कैसे कनेक्टिविटी पहुँचा सकते हैं। इंटरनेशनल कनेक्टिविटी की तरफ गवर्नमेंट का फोकस है। ठीक है, तो उड़ान योजना तो सबको पता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने शुरू की थी कि सस्ते से सस्ते में हम किस तरीके से आम नागरिकों को भी विमान की सुविधाएँ दे सकते हैं। तो उड़ान योजना आप मेंशन कर सकते हैं। फिर इसके बाद इसमें काम की चीज़ क्या है, हाँ, पचमढ़ी और नेशनल पार्कों के लिए हेलीकॉप्टर सेवा भी शुरू की जाएगी। तो विमान सेवा और साथ ही साथ पचमढ़ी और नेशनल पार्कों के लिए हेलीकॉप्टर सेवा। जैसे अगर आप अंडमान निकोबार में जाएंगे तो अंडमान निकोबार में हेलीकॉप्टर सेवा चलती है, मतलब जहाँ पर बस से जाने में, वहाँ पर ट्रेन तो है नहीं अंडमान निकोबार में, तो वहाँ पर बस से जाने में जहाँ पर आठ से नौ घंटे लगते हैं वहाँ पर विमान आपको आधे घंटे में पहुँचा देता है। हेलीकॉप्टर होते हैं तो आप इन्हें हायर कर सकते हैं। वैसा ही अगर मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया जाए तो ये स्टार्ट किया जा सकता है टूरिज्म को डेवलप करने के लिए। तो याद रखिए गवर्नमेंट का फोकस ये है कि हम किस तरीके से एयर, किस तरीके से एयरलाइंस को टूरिज्म के लिए हम यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके बाद अगली न्यूज़ पर चलते हैं। जलाशय की, जलाशय की जल भंडारण क्षमता को पुनर्स्थापित करने वाला मध्य प्रदेश बनेगा देश का पहला राज्य। देश का पहला राज्य बन रहा है। <clears throat> पुनर्स्थापन का मतलब क्या होता है, कहीं पर डैम है, वो डैम बहुत सालों से है, अब धीरे धीरे उसके नीचे सिल्ट जमा हो रही है, तो उस पर जो रुकने वाला पानी है वो धीरे धीरे उसकी कैपेसिटी कम होती जाएगी, तो उस पानी की कैपेसिटी कहीं ना कहीं कम होती जाएगी। अब क्या करने वाला है मध्य प्रदेश? मध्य प्रदेश इनकी साफ सफाई करवाने वाला है। साफ सफाई करवाने से क्या होगा, वाटर लेवल उस डैम का हाई होगा। इसके साथ ही आसपास जो खेती किसानी करने वाले लोग हैं उन्हें ज़्यादा पानी मिल पाएगा। तो कंटेक्स्ट ये है कि जला जलाशय जो हैं हमारे यहाँ, उनकी जल भंडारण, जितना जल उसमें भरा जाता है उसकी क्षमता को पुनः स्थापित करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य होगा। तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में भोपाल में एक मीटिंग संपन्न हुई थी, जिसमें यह बात कही गई कि अभी आने वाले टाइम पर टेंडर वगैरह निकाले जाएंगे। टेंडर से आपको मतलब नहीं होना चाहिए, अगर ठेकेदारी करनी है या कोई करता है तो आप उन्हें ये इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। अगली न्यूज़ पर चलते हैं हम, बुरहानपुर। बुरहानपुर में टेक्सटाइल परियोजना स्थापित की जाएगी। टेक्सटाइल परियोजना, टेक्सटाइल कपड़ों से कपड़े बनाने को लेकर। तो इसके, इससे रिलेटेड हमें क्या-क्या काम की चीज़ मिल सकती है। सबसे पहले मेसर्स बुरहानपुर टेक्सटाइल लिमिटेड की स्थापना 1956 में हुई थी।
ओके, तो 1956 में हुई थी। तो ये ईयर याद रखना है कि 1956 में इसकी स्थापना हुई थी। और अब वापस से यहाँ पर टेक्सटाइल परियोजना इंस्टॉल की जा रही है, तो गवर्नमेंट फोकस है कि किस तरीके से हम टेक्सटाइल परियोजना की शुरुआत बुरहानपुर में कर सकें, इन्वेस्टमेंट कर सकें और टेक्सटाइल को और अच्छा बना सकें। तो जगह का नाम इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि इनमें से किस जगह टेक्सटाइल इंडस्ट्री को इंस्टॉल किया गया है तो आप बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर पूछ लेता है बुरहानपुर, या अगर आपसे शॉर्ट मार्कर में पूछ लेता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ठीक है, या कपड़ा उद्योग, तो आप ये बता सकते हैं कि किस तरीके से बुरहानपुर मेसर्स बुरहानपुर 1956 में स्टार्ट किया गया था। अब वहां पर टेक्सटाइल परियोजना को वापस से स्टार्ट करने पर गवर्नमेंट का फोकस है, तो पूरी परियोजना इंस्टॉल की जाएगी। तो न्यूज़ समझ आ गई किस तरीके से हम उड्डयन को पर्यटन से जोड़ने पर फोकस हैं। साथ ही साथ जलाशय और जल भंडारण, इनका पुनः स्थापन करने वाला जल भंडारण की क्षमता का मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बनेगा। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं कि आप ढूंढिएगा ड्रिप परियोजना, ये नेशनल लेवल पर ढूंढिएगा, ये डैम रिहेबिलिटेशन के लिए प्रोग्राम चलाया गया है, तो आप इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। अभी हमारा फोकस एमपी है। आगे चलते हैं। इसके बाद एक इसके बाद एक पेपर है चर्चा में, एक पेज में चर्चाएं आती हैं। तो अमेरिका को लेकर एक चर्चा आई है कि विमान से झील में मछलियां डाली जा रही हैं, तो ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है किस तरीके से हम वापस से वाटर रिसोर्सेज को डेवलप कर सकते हैं। तो कहीं पर अगर वाटर मैनेजमेंट के बारे में आ जाए तो ये आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि हाल ही में अमेरिका में विमान से वापस मछलियां डाली जा रही हैं। इसके बाद ऑस्कर स्वान का नाम याद रखिएगा, 1912 में जो ओलंपिक हुए थे उसमें 65 इयर्स का एक खिलाड़ी था जिसका नाम था ऑस्कर स्वान। इसने 100 metre running deer shooting team में गोल्ड इवेंट जीता था। 100 मीटर रनिंग डियर शूटिंग, तो शूटिंग इवेंट में इन्हें गोल्ड मिला था 100 मीटर। 65 इयर्स तक का आज तक और कोई भी, मतलब यहाँ पर आप 64 इयर्स 258 डेज वो अप्रोक्सीमेट ले सकते हैं, लेकिन आज तक 1912 के बाद आज तक ये रिकॉर्ड किसी ने नहीं तोड़ा है। इतना उम्रदराज कोई भी मेडिकल मेडल धारक ओलंपिक में नहीं हुआ। हालांकि 1927 में इनकी मौत हो गई थी, इनका निधन हो गया था। तो ऑस्कर स्वान आपसे पूछा जा सकता है, वन लाइनर में भी पूछा जा सकता है क्योंकि अभी ओलंपिक का सीजन चल रहा है, तो आपको याद रखना है ऑस्कर स्वान रहने वाले कहाँ के थे? स्वीडन के थे। कौन थे? शूटर थे, सबसे उम्रदराज जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता। अमृता शेरगिल चर्चाओं में है। अमृता शेरगिल सबसे पहली बात पेंटर है। क्यों चर्चाओं में है? इनकी पेंटिंग दुनिया में भारत की दूसरी सबसे महंगी पेंटिंग अभी बिकी है। 38 करोड़ की पेंटिंग बिकी है अमृता शेरगिल की। इन्होंने ये पेंटिंग की थी 1938 में, तो 1938 की जो पेंटिंग है वो अभी 38 करोड़ में गई है। ये इंडिया की दूसरी सबसे महंगी पेंटिंग है। तो सबसे महंगी पेंटिंग कौन सी है? एक बी एस गायतोंडे थे। तो आपसे ये पूछा जा सकता है अमृता शेरगिल किस फील्ड से जुड़ी हैं या बी एस गायतोंडे किस फील्ड से जुड़े हैं, तो ये दोनों पेंटर हैं।
तो बी एस गायतोंडे समझ आ गया, अमृता शेरगिल समझ आ गया, तो बी एस गायतोंडे की पेंटिंग सबसे महंगी बिकी थी, ठीक है, अमृता शेरगिल हो गया। नासा ने dynamo two, dynamo two mission launch किया है आयनोस्फीयर को, आयनोस्फीयर पर रिसर्च करने के लिए। आयनोस्फीयर, आयन मंडल, जहां से रेडियो वेव टकराकर वापस आ जाती हैं और रेडियो कम्युनिकेशन में हमें सहायता मिलती है क्योंकि यहाँ पर आयन्स होते हैं, ठीक है। तो सिर्फ इतना याद रखिए, नासा डायनामो टू किस लिए है? आयनोस्फीयर के लिए। स्मृति शेष पर आ जाते हैं। अभी हाल ही में दो लोगों का निधन हुआ है, उनको देख लेते हैं। एक तो है Shirley Fry Irwin. Shirley Fry Irwin tennis, tennis में हॉल ऑफ फेम में थी। आपके लिए काम की बात इसमें क्या हो सकती है? सबसे पहला ये पूछा जा सकता है कि शर्ली जो हैं वो किस देश की रहने वाली थी, तो ये नेपल्स की रहने वाली थी शर्ली, ठीक है, महिला हैं ये। और ये किस खेल से जुड़ी हुई हैं? तो ये टेनिस से जुड़ी हुई हैं, टेनिस में हॉल ऑफ फेम में। अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है, तो याद रखिएगा शर्ली नेपल्स से जुड़ी हुई हैं। इन्होंने ग्रैंड स्लैम भी जीते हैं नाइनटीन सिक्सटीज़, नाइनटीन सेवेंटीज़ में, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस थी, ठीक है, ओके। बाकी चीज़ें तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं कि तेरह ग्रैंड स्लैम ये सब याद रखे जाएँ, बस शर्ली याद रखिएगा। शर्ली नेपल्स टेनिस के हॉल ऑफ फेम में भी थी, टेनिस गेम से जुड़ी हुई थी। उसके बाद पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति ममनून हुसैन का निधन हो गया है। ममनून का जन्म जो हुआ था वो आगरा में 1940 में हुआ था। 1940 में ये जन्मे थे आगरा में। 1947 में जब विभाजन हुआ तो ये भारत, ये आगरा से पाकिस्तान चले गए। 2012 से लेकर दो हज़ार, अ, सॉरी, 2013 से लेकर 2018 तक ये पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे थे। तो पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति ममनून हुसैन का निधन हुआ है, आगरा में इनका जन्म हुआ था। अगली न्यूज़ पर चलते हैं। ओके, अगली जो हमारी न्यूज़ है वो है टाइगर से, और ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो इसमें आपको ये याद रखना है कि 29 जुलाई, 29 जुलाई ये हमारा world tiger, world tiger day के रूप में मनाया जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है वर्ल्ड टाइगर डे, सिंपल एक मा-, अ, सिंपल वेरी शॉर्ट में पूछा जाएगा वर्ल्ड टाइगर डे। दूसरी बात है, आपको टाइगर के बारे में लिखने को भी आ सकता है, तो यहाँ से इस आर्टिकल से हमें पर्याप्त मटेरियल मिल सकता है। मध्य प्रदेश टाइगर स्टेट बन गया है 2018 में। मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूँ, 2010 के बाद हर चार साल में, तो 2010 में एक बार टाइगर सेंसस हुआ था, टाइगर सेंसस हर चार सालों में होता है। अगला 2014 में हुआ था, फिर 2018 में हुआ था। 2014 में हम टाइगर स्टेट से हट गए थे, तीसरे नंबर पर आ गए थे, फर्स्ट नंबर पर कर्नाटक, देन उत्तराखंड आ गया था। लेकिन फिर वापस 2018 के सेंसस में हम वापस से नंबर वन पर आ गए, तो हम वापस टाइगर स्टेट बन गए।
टाइगर बाघ, ये हमारा राष्ट्रीय पशु है, ठीक। इसके बाद बाघ की आबादी को दोगुना करने के लक्ष्य के साथ टाइगर डे स्टार्ट हुआ था। 29 जुलाई को टाइगर डे मनाया जाएगा। फोकस इसका यह था कि हम बाघ की पॉपुलेशन को डबल कैसे कर सकें। कब स्टार्ट किया गया था? 2010 में रूस में सेंट पीटर्सबर्ग में एक शिखर सम्मेलन हुआ और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाने की घोषणा हुई, वर्ल्ड टाइगर डे मनाने की घोषणा हुई। तो कब से मनाया जा रहा है? 2010 से। शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? सेंट पीटर्सबर्ग में, रशिया में, और उसके बाद से फिर वर्ल्ड टाइगर डे मनाया जा रहा है 2010 के बाद से। <clears throat> आगे चलते हैं। 2010 में जब शिखर सम्मेलन हुआ सेंट पीटर्सबर्ग में, तो वहां पर global tiger recovery programme, global tiger recovery programme start किया गया था। इस प्रोग्राम को आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट वगैरह में। ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम 2010 में शुरू होता है। सभी देश आते हैं जहां जहां पर टाइगर पाए जाते हैं, सब बोलते हैं कि हम करेंगे इस पर काम। लेकिन अगर हम 2022 में देखते हैं तो भारत में दुनिया, भारत में दुनिया की बाघों की 70% पॉपुलेशन भारत में पाई जाती है। 2006 का कंपेयर अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश में 2018 में सबसे ज़्यादा बाघ पाए गए 526, 526। इसके बाद कर्नाटक में 524 और उत्तराखंड में 442। 2014 में चेंज हो गया था, 2018 में वापस से। तो ये 2018 में हम कंपेयर कर रहे हैं 2006 के कंपेयर में। अभी 2022 में जब होगा तब हम देखेंगे, ठीक है। नाउ टाइगर स्टेट का दर्जा दिलवाने में देखो मध्य प्रदेश में भाई टाइगर कब बढ़ेंगे? जब टाइगर के बच्चे ज़्यादा पैदा होंगे। तो ऐसे ही पेंच टाइगर रिजर्व में एक बाघिन है कालर कली। पेंच टाइगर रिजर्व में एक बाघिन है कालर कली, और ये विश्व प्रसिद्ध है इस बात को लेकर क्योंकि इसने सबसे ज्यादा बच्चों को जन्म दिया है अभी तक, ठीक है, ठीक है। तो कालर कली कहाँ की है? पेंच की है। और इसके नाम कौन सा कीर्तिमान है? सर्वाधिक संख्या में प्रसव और शावकों को जन्म देने का कीर्तिमान है पेंच टाइगर रिजर्व में। मध्य प्रदेश में अगर हम टाइगर रिजर्व देखें तो Kanha tiger reserve Balaghat Mandla, Bandhavgarh tiger reserve Umaria, ये इंपॉर्टेंट है, इससे पक्का क्वेश्चन आएगा और आपको कहीं ना कहीं मैप बनाकर वहां पर अगर आप दिखा देंगे तो आपके ऑटोमेटिक एक मार्क्स वहां पर बढ़ जाएंगे। तो Bandhavgarh tiger reserve Umaria, Panna tiger reserve Panna, Pench tiger reserve Seoni, Satpura tiger reserve Hoshangabad, Sanjay Dhubri tiger reserve Sidhi. अब इसमें से जो मैं फैक्ट बताने जा रहा हूं, मैं आपको Kanha tiger reserve, Pench tiger reserve और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व दिमाग में रखने को बोलूंगा। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व भी दिमाग में रखिए, ठीक है। इन चारों से जुड़े हुए फैक्ट हैं। तो देखिए, प्रदेश में बाघों की संख्या का वर्गीकरण करें तो सबसे ज्यादा बाघ किस टाइगर रिजर्व में है? सबसे ज्यादा बाघ हैं आपके बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में।
कान्हा टाइगर रिजर्व में नहीं है, सबसे ज्यादा है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में, उमरिया में। डेंसिटी वाइज भी सबसे ज्यादा यहीं पर है, ठीक है। इसके बाद फिर आता है कान्हा का नंबर। तो बाकी नंबर आपको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये याद रखिए कि सबसे ज्यादा बांधवगढ़ में, ठीक है। इसके बाद आ जाता है कि हमारे मध्य प्रदेश ने इतना कुछ जो काम किया है, ये काम आखिरकार कर कौन रहा है? लोग कर रहे हैं, तो इसके लिए कुछ पुरस्कार भी मिलना होगा। यस, प्रधानमंत्री ने टाइगर रिजर्व मैनेजमेंट में बेस्ट मैनेजमेंट का अवार्ड दिया है सतपुड़ा और कान्हा टाइगर रिजर्व को। कान्हा कहाँ पर है? मंडला बालाघाट। सतपुड़ा कहाँ पर है? होशंगाबाद। यस, फिर आते हैं ministry of ministry of forest and climate change, one और पर्यावरण मंत्रालय, इन्होंने टॉप थ्री टाइगर रिजर्व का जो मैनेजमेंट में टॉप थ्री टाइगर रिजर्व का जो एक सूची जारी की है, उसमें टॉप थ्री इंडिया में मध्य प्रदेश के हैं। तो ये तीन टाइगर रिजर्व हैं, इनमें से एक पेंच है, एक कान्हा है और एक सतपुड़ा है। तो प्रधानमंत्री ने कान्हा और सतपुड़ा की पीठ तो पहले ही थपथपा दी थी, यहाँ पर ministry of forest and climate change ने कान्हा और सतपुड़ा के साथ साथ पेंच की भी पीठ थपथपा दी और पेंच में ही कालरकली नाम की एक आ, हमें शाविका मिली है जिसने सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा संख्या में प्रसव और शावकों को जन्म दिया है। ठीक, एक और बड़ा अनूठा इसमें फैक्ट है, Madhya Pradesh tiger foundation society ने पेंगोलिन संरक्षण स्टार्ट किया है। पेंगोलिन एक छोटा सा जानवर होता है, उसके ऐसे ऐसे बड़ा क्यूट सा होता है, उसके ऐसे कांटे निकले होते हैं। तो पेंगोलिन संरक्षण स्टार्ट किया है Madhya Pradesh tiger foundation society ने। ये फैक्ट आप लिख सकते हैं कि Madhya Pradesh tiger foundation society ना सिर्फ टाइगर के लिए काम कर रही है बल्कि पूरे एनवायरनमेंट के लिए काम कर रही है, जैसा कि पेंगोलिन संरक्षण इन्होंने स्टार्ट किया है। ठीक है, इसके बाद आ, जा, आ जाते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ में। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फेडरेशन जो है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ रेसलिंग वाला नहीं है, ठीक है, ये वाइल्ड लाइफ वाला है। तो ये वर्ल्ड पर है और इंडिया में भी है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने 2019 में पाटा बाघ मित्र का अवार्ड दिया था। तो ये सारे फैक्ट लिख लेना जितने भी लोग mains दे रहे हैं, वहां पर मेंशन कर कर आएंगे आप Current Affairs में, ऑटोमेटिक आपके आधा, मैं कहता हूँ सबाव नंबर भी एक क्वेश्चन में बढ़ा दिया ना आपने किसी तरीके से, तो इतने सारे क्वेश्चन हैं कि आपने पिछला वीडियो देखा होगा कि किस तरीके से आप टॉप कर सकते हैं, टॉप हंड्रेड, टॉप फिफ्टी में आ सकते हैं, ठीक है, ओके। तो 2019 में पाटा बाघ मित्र अवार्ड दिया है, किसने दिया है? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने दिया है, ठीक। आगे चलते हैं, ठीक है। राज्य स्तरीय टाइगर स्ट्राइक फोर्स में, टाइगर स्ट्राइक फोर्स में राज्य स्तरीय में रितेश सिरोठिया जी हैं। रितेश सिरोठिया जी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्लार्क बॉविन अवार्ड मिला है और राष्ट्रीय स्तर का फतेह सिंह राठौर राष्ट्रीय मेमोरियल पुरस्कार भी मिला है। तो फतेह सिंह राठौर अगर कभी पूछ लिया जाता है किस लिए दिया जाता है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए। और क्लार्क बोविन अवार्ड पूछ लिया जाता है तो ये भी एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए। चलो मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ और जानकारी देखते हैं। मध्य प्रदेश में जानवरों को लेकर जो तेंदुआ है ना, ऐसा तेंदुआ हमारे यहाँ साढ़े तीन हजार तेंदुआ होने का एक अंदेशा है, एक आकलन है। अगर ये सही है तो मध्य प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा, मध्य प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा किसी राज्य में तेंदुए हो जाएंगे और ये पूरे भारत का 25% होगा। ऐसा अनुमान ये भी है कि जहां पर तेंदुओं की जनसंख्या भारत में 60% बढ़ी है, मध्य प्रदेश में 80% बढ़ी है। तो ये एक एडिशनल फैक्ट था जो उस पेपर में था। खेल चर्चाओं पर आ जाते हैं। ओके, खेल चर्चाओं पर आ जाते हैं। विश्वनाथन आनंद ने स्कॉर्पियन ट्रॉफी जीत ली है। स्कॉर्पियन ट्रॉफी किसके लिए दी जाती है? सबसे पहले तो शतरंज के लिए दी जाती है। Scorpion, sorry not scorpion, Sparsson, Sparkason, ठीक है। तो स्पार्कसन ट्रॉफी शतरंज के लिए दी जाती है। विश्वनाथन आनंद तो है ही हीरो, तो इन्होंने, विश्वनाथन आनंद ने रशिया के एक खिलाड़ी हैं व्लादिमीर क्रेमनिक, इन्हें हराया है और स्पार्कसन ट्रॉफी अपने नाम कर लिए। फिर आ जाते हैं इस वर्ष के विक्रम एकलव्य पुरस्कार में। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इसमें, ध्यान से देखिएगा। मध्य प्रदेश में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पार्टिसिपेशन है मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों का, वो कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है, ठीक, जो कि हमारे देश और प्रदेश दोनों का नाम रोशन कर रहे हैं। जापान में अभी टोक्यो हो रहा है, तो 23 जुलाई 2021 से शुरू हुआ है टोक्यो। यहाँ पर मध्य प्रदेश के तीन खिलाड़ी, एक शूटर हैं ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, हॉकी में एक मेल हैं विवेक से विवेक सागर, और एक फीमेल हैं रानी खोखर। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि ऐश्वर्य प्रताप सिंह किस गेम से जुड़े हुए हैं? शूटिंग से जुड़े हुए हैं। रानी खोखर हॉकी से जुड़ी हुई हैं और विवेक सागर हॉकी से जुड़े हुए हैं। खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से खेल राज्य पुरस्कार ने राशि को दो गुना कर दिया। कितना किया वो हम देखेंगे। सबसे पहले आप दिमाग में इन स्पोर्ट्समैन को रखिए। ऐश्वर्य हो गया, विवेक हो गया और रानी हो गई। रानी और विवेक ये आपके हॉकी से जुड़े हुए हैं, जबकि ऐश्वर्य जो हैं वो शूटिंग से जुड़े हुए हैं। पुरस्कार की राशि में बढ़ोतरी कर दी गई है, देख लेते हैं कितना, ट्वेंटी ट्वेंटी। अच्छा, यहां पर एक पॉइंट और है, विक्रम साहसिक खेल शामिल कर लिए गए, ठीक है। विक्रम और एकलव्य पुरस्कारों में साहसिक खेल शामिल कर लिए गए हैं। साहसिक खेल क्या होते हैं? जैसे आपने सुना होगा रॉक क्लाइंबिंग, या आपने देखा होगा माउंटेन में बाइसिक बाइसिकलिंग। तो ये साहसिक खेल भी अब विक्रम और एकलव्य का पार्ट होंगे। चलो अब इनकी राशि देख लेते हैं।
एकलव्य पुरस्कार के लिए अब एक लाख रुपए मिलेगा, पहले पचास हजार मिलता था। विक्रम विश्वामित्र और प्रभास जोशी, विक्रम विश्वामित्र और प्रभास जोशी, साथ ही साथ लाइफ टाइम अचीवमेंट प्रत्येक के लिए दो दो लाख रुपए मिलेंगे, इनके लिए पहले एक लाख रुपए मिलता था। तो सबसे पहले एकलव्य पुरस्कार पर आ जाते हैं। एकलव्य पुरस्कार जूनियर खिलाड़ी होते हैं उन्हें दिया जाता है। विक्रम विश्वामित्र और स्वर्गीय श्री प्रभास जोशी और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ये सीनियर खिलाड़ी और कोचेस को दिए जाने वाले अवार्ड हैं। तो जूनियर को हमने पहले पचास हजार देते थे, अब एक लाख देंगे। और जो सीनियर खिलाड़ी हैं या फिर कोच हैं उन्हें एक लाख मिलता था, अब दो दो लाख। तो राशि इनकी दोगुनी कर दी गई है। आपसे हो सकता है राशि दोगुनी की गई है तो इस पर सवाल हो, अदरवाइज आप mains के पेपर में ये लिख सकते हैं कि किस तरीके से स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए 2021 से मध्य प्रदेश सरकार ने ये राशि दोगुनी कर दी है। तो एकलव्य के लिए ओके। दोस्तों जो भी खिलाड़ी हैं ना उनके लिए 31 जुलाई तक आवेदन जारी है। अगर किसी को लगता है कि किसी को किसी का नाम भेजना चाहिए तो बिल्कुल भेज सकते हैं। ये न्यूज़ ज़रूर थी, मुझे लगा आप लोगों को, आप लोगों तक जानी चाहिए। इसके बाद एक और अच्छी न्यूज़ है, आपने इंडिया में सुना होगा आईपीएल होता है, आईपीएल 2020 होता है, 20 ओवर का होता है। 20 ओवर, हर एक ओवर में 6 गेंद होती हैं, तो आप देखेंगे इस तरीके से 120 गेंद फेंकी जाती हैं आईपीएल में। ईबीसी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड या England and Wales cricket board, इन्होंने एक नई पहल की है। इन्होंने द हंड्रेड नाम से टूर्नामेंट स्टार्ट किया है, ठीक है, द हंड्रेड नाम से। इसमें 100 गेंद फेंकी जाएंगी। अब इसके नियम कानून भी उन्होंने अलग-अलग बनाए हैं। क्या द हंड्रेड नाम से टूर्नामेंट स्टार्ट होगा, 100-100 गेंदें खेली जाएंगी। अब इनके नियम में क्या बदलाव हुए, ठीक है, ये आपसे पूछा तो नहीं जाएगा पर फिर भी हो सकता है पूछ ले, आपको पता तो होना चाहिए। 100-100 गेंदें खेली जाएंगी। पहले सत्र में 5 गेंद का ओवर होगा, ठीक है। ओवर कितनी, अभी कितनी गेंद का होता है, कितनी, अ, बॉलिंग फेंकी जाती है, 6, इसमें 5 का होगा। 25 गेंद का पावर प्ले होगा, 100 में से 25, 100 जो बॉलिंग की जाएंगी उसमें से 25 पावर प्ले के लिए होगा। गेंदबाज चाहे तो लगातार 10 गेंद का ओवर भी फेंक सकता है, मतलब 5 गेंद का एक ओवर होगा, वो चाहे तो लगातार 2 ओवर फेंक सकता है। और कोई भी एक गेंदबाज ज़्यादा से ज़्यादा 20 गेंद डाल सकता है, मतलब 4 ओवर से ज़्यादा नहीं डाल सकता अगर 5 गेंद का हम ओवर माने। इसमें डीआरएस, डिसीजन रिव्यू आपने देखा होगा, डिसीजन का रिव्यू करते हैं जो एम्पायर दे देता है, डीआरएस का भी इस्तेमाल किया जाएगा। अगर नो बॉल हुई तो नो बॉल के लिए 2 रन दिया जाएगा। साथ ही साथ फील्डिंग करने वाली टीम चाहे तो 2 मिनट का स्ट्रेटेजिक टाइम आउट ले सकती है, जो कि इन बिटवीन वो ले सकती है और पारी के दौरान इसका उपयोग कर सकती है। तो द हंड्रेड अब एक नया, अ, इंग्लैंड में जो स्टार्ट होने वाला है 100 बॉल का गेम।
समझ आ गया? इसके अलावा क्या है? हाँ, पोगाकर जो हैं वो टूर दी फ्रांस रेस होती है, फ्रांस में होती है, और ऐसा माना जाता है कि बाइसि-, बाइसिकल वालों की ये सबसे टफ रेस है। इसमें बाकी इवेंट भी होते हैं पर बाइसिकल के थ्रू। तो पोगाकर कहाँ के हैं? पोगाकर ने लगातार दूसरी बार जीती है। पोगाकर यूएई के हैं, ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के। दो फैक्ट हैं, एडिशनल फैक्ट हैं। भारत ने 2020 विश्व कप में पाकिस्तान को 5 बार हराया है। इसमें से एक मुकाबला तो बॉल आउट में हमने जीता है। टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 कहाँ होने वाले हैं? दुबई, अबू धाबी, सार, शारजाह और मस्कट में होंगे, ठीक है। तो अरब नेशंस में होंगे 2021 के टी ट्वेंटी विश्व कप, याद रखिएगा अभी वर्ल्ड कप आ रहा है तो जरूरी है। इसके बाद आ जाते हैं दुनिया की पहली मिसाइल जिरकॉन, जो कि अपनी आवाज से 7 गुना तेज रफ्तार से चलेगी, रशिया ने बनाई है। जिरकॉन रशिया पहली मिसाइल है जो कि 7 गुना आवाज, अपनी आवाज से 7 टाइम्स ज्यादा तेजी से चलेगी। अमेरिका रक्षा कवच से बचकर हमला कर सकती है, रशिया ने बनाई है तो अमेरिका को तो भेदेगी। ऑपरेशन रेंज 300 किलोमीटर की होगी, स्पीड इसकी 8600 किलोमीटर पर आवर होगी, ठीक है। स्पीड नहीं पूछी जाएगी, पर यह याद रखना कि दुनिया में सबसे तेज चलने वाली मिसाइल जिरकॉन रशिया ने हाल ही में बनाई है। भारतीय नौसेना को, इंडियन नेवी को एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टर्स मिल गए हैं। किससे मिले हैं? हम लेते किससे हैं? ये यूएसए से। खासियत क्या है? ये हर एक मौसम में काम कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये था हमारा पूरा रोजगार और समाचार। अब रोजगार और समाचार में क्या होता है कि इस तरीके से कुछ क्वेश्चंस आते हैं। जैसे मैं बता दूं विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, तो ये इसके लिए मैं अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं फिर से आप लोगों को क्लियर कर दूं कि ये जो रोजगार निर्माण का ये कैसा लगा आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप कहेंगे तो इसे कंटिन्यू रखा जाएगा। सामान्य ज्ञान और बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र को लेकर क्वेश्चंस हैं, साथ ही साथ विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो अगर इसमें आप लोगों का रिस्पांस पॉजिटिव रहा तो फिर ये क्वेश्चन के लिए अलग वीडियो आएगा। और फिर जो भी रोजगार और समाचार हैं पुराने 6 महीनों के और जो भी आगे आएंगे उनको मैं इन शॉर्ट इसी तरीके से वीडियो बनाता रहूँगा। चलो, तो ये नियर अबाउट <clears throat> 40 मिनट का वीडियो हो गया। चलो, thank you, take care, bye bye.